सीनी में जलन, acidity, peptic ulcer ये सभी पेट से जुड़ी समस्या हैं जो अक्सर खान पान के गरबड़ी की वज़े से होती है acidity के समस्या से बचने के लिए आपको एक बेहत जरूरी बात ध्यान में रखनी है आपको भूखा नहीं रहना है क्योंकि पेट में जब कुछ नहीं होता पेट खाली होता है तो पेट में acid के मादरा बढ़ जाती है जिससे acidity की समस्या और बढ़ती चले जाती है और लंबे समय तक या अस्तिती बनी रही तो या पेटिक ulcer का रूप ले लेती है इसलिए तीन घंटे के अंतराल में कुछ ना कुछ खाते रहे याद रखे बहुँ ज़्यादा भी आपको नहीं खाना है थोड़ा थोड़ा light खाना आपको खाना है चाय कॉफी पीना आप avoid करिए खाली पेट तो बिलकुल चाय कॉफी नहीं पीना है अगर मजबूरी में पीना हुआ तो चाय के साथ थोड़ा biscuit, bread या small snacks आप ले सकते हैं ऐसे डिटी में दूद पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए ये कई लोग पूछते हैं तो या रखे दूद पीना अच्छा तो है पर acidity में ठंधा दूद पीना ही बहतर होता है आप चाहे तो दूद में बॉनवीटा, केसर, हॉलिक्स ऐसी चीज़ें मिला कर पी सकते हैं breakfast और snacks में bread या toast में आप जैम या बटर लगा कर खा सकते हैं idli, cornflakes जैसा हलका नाश्ता आप कर सकते हैं सबसे जरूरी बात याद रखेगा कि नाश्ते में या कभे भी आपको deep fried तेल में दली हुई चीज़ें जैसे समूसा, पकोड़ा, मसाला, डोसा जैसे चीज़ें आपको नहीं खानी है fast food तो बिलकुल नहीं खाना है आप चाहे तो थोड़ा बहुत sweets खा सकते हैं acidity होने पर मिर्ची आपको बिलकुल नहीं खानी है इसलिए तीखा खाना बिलकुल भी नहीं खाना है चांट नहीं खाना है क्योंकि चांट में भी तीखा होता है मतलब आपको मिर्च को अपने diet से बिलकुल हटा देना है भोजन में आपको उबली सबजियां खानी हैं द्यार रखेगा खाना बिलकुल भी तिखा नहीं होना चाहिए भोजन में चावल इंक्लूट कर सकते हैं चावल को आप दाल या दूद, घीया, गी के साथ खा सकते हैं खाने में आप गेहूं की रोटी भी शामिल कर सकते हैं खाने के बाद कुछ मीठा खा सकते हैं जैसे पुडिंग, जैली या आईस क्रीम और भी बहतर होगा खटे फल आपको बिलकुल नहीं खाने हैं इमली, अंगूर जैसे खटे फल, सिट्रूस फ्रूट्स तो खाना आप बिलकुल बन कर दे आप मीठे फल खा सकते हैं जैसे तर्भूज आदी, ड्राइफ फ्रूट्स आप खा सकते हैं पेप्टिकल सर यानि पेट में च्छाले जब तीचे से बढ़ने लगे उस सिती में आपको बिलकुल ब्लैंड डाइट लेना है आप ज़्यादा से ज़्यादा ठंडे दूद पीजिए, ठंडे चीज़े खाईए जैसे चॉकलेट, मिलकशेक, आइसक्रीम आदी खाना आपका बिलकुल बिना मिर्च का होना चाहिए खाने में आप ब्रेड, बटर, चावल, साधी दाल के साथ उबली हुई सबजियाँ शामिल करिए मीठे बिस्किट्स, मीठे फल, प्लैन इडली आदी आप खा सकते हैं जब तक पेप्टिक अलसर का अक्यूट फेस खतम नहीं हो जाता अतार पेट में अलसर्स का बनना कम नहीं हो जाता तब तक आपको ऐसा ही खाना खाना है